अनरतम साहसम माया, मूर्खत्व मतिलोभता, अशौचम निर्दया दर्प, स्त्री नामष्टौ स्व दुर्गुणा। महान आचार्य शुक्राचार्य ने इस श्लोक में स्त्रियों के विषय में बहुत ही महत्वपूर्ण बातें बताई है, जिन्हें स्त्रियों और पुरुष को अवश्य ही जान लेना चाहिए। शुक्राचार्य ने कहा था कि आदतें मनुष्य को अच्छा और बुरा बनाती है। उसकी आदतें ही मनुष्य के भविष्य का निर्माण करती है। अगर अच्छी आदत हो तो वह इंसान सफलता को प्राप्त कर लेता है। वही अगर गंदी आदत हो तो वह अपने साथ अपने पूरे परिवार को बर्बाद कर देता है। प्रत्येक स्त्री और पुरुष में हमेशा कई अच्छी आदतों के साथ कुछ गंदी आदतें भी होती है। परंतु शुक्राचार्य के अनुसार स्त्रियों में कुछ ऐसी आदतें होती है जो उनसे कभी नहीं छूटती है और इन्हीं आदतों के कारण स्त्रियां पूरे परिवार का सर्वनाश कर डालती है। शुक्राचार्य ने अपनी नीतियों में स्त्रियों की तीन गंदी आदतों के बारे में बताया है। ज्यादातर स्त्रियों में ये तीन गंदी आदतें होती है। अगर वह सही समय पर इन आदतों का त्याग नहीं करती है तो वह अपने पति और संतान के जीवन को नष्ट कर डालती है। वह स्वयं ही अपने परिवार की बर्बादी का कारण बनती है। तो चलिए जान लेते हैं महिलाओं की उन तीन गंदी आदतों के बारे में जिनका त्याग उन्हें कर देना चाहिए। सबसे पहली बात, पराये पुरुषों के प्रति आकर्षण। शुक्राचार्य के अनुसार जिस स्त्री के मन में पति के अलावा किसी पराये पुरुष के प्रति आकर्षण होता है, उस स्त्री के पति की कभी उन्नति नहीं होती है, क्योंकि पतिव्रता धर्म से मिलने वाला पुण्य उसके पति को नहीं मिलता है और ऐसे पुरुष का विनाश उसके पत्नी के द्वारा ही हो जाता है। वह समाज में मान सम्मान भी खो देता है। जो स्त्रियां पराये मर्दों की तरफ आकर्षित होती है, उन्हें काम की दृष्टि से देखती है, उन्हें चरित्रहीन कहा गया है। ऐसी स्त्रियां परिवार के सर्वनाश का कारण होती है। पराये मर्दों की तरफ आकर्षित होने की गंदी आदत स्त्रियों की सुख संपत्ति को बर्बाद कर देती है। इसलिए शुक्राचार्य के अनुसार किसी भी स्त्री को अपने मन में केवल अपने पति को ही स्थान देना चाहिए। पति के अलावा अन्य किसी भी पुरुष के साथ एकांत सेवन, घूमना फिरना या उसके साथ वाहन पर बैठना, ऐसे गलत काम नहीं करने चाहिए। इससे उसके सम्मान में कमी आती है। दूसरी बात, पति की आज्ञा का उल्लंघन। शुक्राचार्य कहते हैं, कुछ स्त्रियों में दूसरी सबसे गंदी आदत होती है कि वो अपने पति की प्रत्येक बात को टाल देती है, अर्थात उसकी आज्ञा की अवहेलना करती है, जिसे शास्त्रों में अनुचित माना गया है। जो स्त्री अपने पति की आज्ञा की अवहेलना करती है, वह अपने पति के ही विनाश का कारण बनती है। ऐसी स्त्रियों को दरिद्रता प्रदान करने वाली कहा गया है। शास्त्रों के अनुसार स्त्रियों को अपने पति को देवतुल्य मानना चाहिए। जो स्त्री अपने पति के कार्य को टालने की आदत रखती है, उसकी आज्ञा का पालन न करते हुए उसका अपमान करती है, ऐसी स्त्री के घर में देवी लक्ष्मी कभी वास नहीं करती। साथ ही ऐसी महिलाएं पति के मानसिक और शारीरिक तनाव का कारण भी बनती है। जो स्त्री सदैव अपने पति की आज्ञा का पालन करती है, कभी उसका अपमान नहीं करती।
उसके परिवार की एवं पति की उन्नति हो जाती है। तीसरी आदत, अधिक लालच करना। शुक्राचार्य के अनुसार इस संसार में जो स्त्री अत्यधिक लालची होती है, वह भी अपने पति के विनाश का कारण बनती है। लालच करना आम सी बात है, मर्यादा में लालच करना कोई बुरी बात नहीं है, किंतु केवल अपने स्वार्थ के लिए सभी मर्यादाओं को लांघकर लालच करने वाली स्त्री अपने पति के लिए अशुभ होती है। अत्यधिक लालच करने से धन का भी नाश हो जाता है। कुछ महिलाएं अत्यधिक लालच करने के कारण बार बार मुसीबत में पड़ जाती है और अपने परिवार को भी मुसीबत में डाल देती है, जिस कारण परिवार में दुख, क्लेश और दरिद्रता का वातावरण बना रहता है। इसलिए स्त्रियों को अत्यधिक लालच कभी नहीं करना चाहिए। जितना पति का सामर्थ्य है उसी के अनुरूप ही जीवन यापन करना चाहिए। तो दोस्तों, शुक्राचार्य के अनुसार स्त्रियों को अपनी इन तीन आदतों को तुरंत ही त्याग देना चाहिए, अन्यथा उन्हें भयंकर परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आपके विचार से क्या शुक्राचार्य की ये नीति सत्य है? Comment करके अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आए तो Like करें, Comment में जय शुक्रदेव अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।